हेलो दोस्तों, usha's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चटपटी मसालेदार आलू की सब्जी की रेसिपी, बिल्कुल हलवाई वाली स्टाइल में और बिना प्याज बिना लहसुन के। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम आलू लिया है, इनको उबाल कर छील लिया है। अब इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेते हैं। इसी तरह हम सारे आलू छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। आलू सारे टूट गए हैं। अब हम इनको साइड में रख देते हैं और मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी थी। अब इसके अंदर दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे हम। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसके अंदर मसाले डालेंगे। यहाँ मैंने एक चम्मच जीरा, वन फोर चम्मच हींग और दो तेज़पत्ता लिए हैं, सबको डाल देंगे। साथ ही यहाँ पर तीन हरी मिर्च डाल देंगे। यहाँ पर मैंने एक चम्मच अदरक और दो हरी मिर्च को कूट कर लिया है। इन सबको डाल के अच्छे से मिला लेंगे और पका लेंगे। मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसके अंदर दो टमाटर का पेस्ट डाल देंगे और इसको दो से तीन मिनट पका लेंगे। दो से तीन मिनट पका लिया है हमने इनको। अब हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। यहाँ पर हम आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, दो चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। साथ ही यहाँ पर एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इन सबको एक मिनट तक भून लेंगे। मसाले एक मिनट भून गए हैं। अब इसके अंदर आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। ये सबको मिला लेंगे। अब यहाँ पर हम आधा कटोरी पानी डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। साथ ही इसमें नमक डाल देंगे। यहाँ पर मैंने एक चम्मच नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसको ढक कर एक से दो मिनट पकने देंगे। एक से दो मिनट हो गए हैं। मसाला अच्छे से पक गया है। अब हम इसके अंदर आलू डालेंगे। सारे आलू डाल देते हैं और इनको अच्छे से मिला लेंगे। आलू अच्छे से मिल गए हैं। अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे। यहाँ पर मैंने तीन कटोरी पानी डाला है। अगर आप पतली ग्रेवी पसंद करते हैं तो इसमें पानी और ऐड कर दीजिए और इस सबको अच्छे से मिला लेंगे। साथ ही यहाँ पर एक चम्मच कसूरी मेथी को डाल देंगे। कसूरी मेथी डालने से सब्जी का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच अमचूर पाउडर लिया है। इन सबको मिला लेंगे और सब्जी को ढक कर तीन से चार मिनट पकने देंगे।
तीन से चार मिनट हो गए हैं, सब्जी बनके तैयार है। इतना अच्छा कलर भी आया है और अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आप इसको पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ जैसे भी खाना पसंद करें खा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।